नमस्कार साथियों, राजस्थान बेरोजगार भत्ता योजना को लेकर इस वक्त की बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। राजस्थान में बेरोजगार भत्ता योजना पर मंथ जो है पैंतालीस सौ रुपये जो है दिए जा रहे हैं। इसकी आवेदन प्रक्रिया जो है शुरू हो चुकी है। सभी को मिलेगा बेरोजगार भत्ता योजना का लाभ। नया नियम जो है इसमें जारी हो चुका है। रजिस्ट्रेशन लिंक, क्या पात्रता है, कौन कौन इसका लाभ ले सकता है, क्या क्या दस्तावेज चाहिए और किस तरीके से जो आप बेरोजगार भत्ते का लाभ ले सकते हैं, इसकी तमाम जानकारी इस वीडियो में शेयर करेंगे। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ ही अगर आप चैनल पर नए हो तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में बेल घंटे के निशान को दबा के नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें। साथियों, आप आपने अभी तक बेरोजगार भत्ती योजना यानी कि आप बात करें राजस्थान युवा संबल योजना या बेरोजगारी भत्ता योजना का लाभ आपने लिया है या नहीं लिया है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपको बता दें, जो युवा जो है बात करें ग्रेजुएशन कर चुके हैं या पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर हम बात करें कोई डिग्री कर चुके हैं तो वो कैंडिडेट जो है इसका लाभ ले सकते हैं जिनको अभी तक नौकरी नहीं मिली है। प्रधानमंत्री युवा संबल योजना 2021 में जो है शुरू की गई थी। इसका नाम मुख्यमंत्री युवा संबल योजना इसका नाम किया गया था। संपूर्ण राजस्थान में इस योजना को लागू किया गया है। एक जनवरी 2022 से इसको जो है लागू कर दिया गया था। बात करें इस योजना के तहत कौन कौन इसका लाभ ले सकता है तो पारिवारिक आय जिसकी जो है पारिवारिक आय की बात करें, परिवार की कुल वार्षिक आय में जन आधार कार्ड के अनुसार माता पिता, पति पत्नी, सास ससुर, विवाहित पत्नी, विवाहित महिला के पति का नाम, अवयस्क बच्चों की आय इसमें सम्मिलित होगी। बेरोजगार की बात करें तो कौन कौन बेरोजगार होगा, जिनको अभी तक जो है कोई भी सरकारी नौकरी नहीं मिली है वो इसमें बेरोजगार के लिए माना जाएगा। योग्यता की बात करें, राजस्थान सरकार द्वारा स्थित विधि या बात करें स्थापित विश्वविद्यालयों में मान्यता प्राप्त कॉलेजों में स्नातक डिग्री व समकक्ष डिग्री होनी चाहिए। बेरोजगार भत्ता के तहत जो है अब इसमें नया नियम लागू किया गया है। अब इसमें बेरोजगार यानी कि पात्र बेरोजगारों को इंटर्नशिप व कौशल प्रशिक्षण के साथ जो है उनको भत्ता दिया जाएगा, यानी कि अब उनको स्कूलों में भी पढ़ाया जाने के लिए जो है भेजा जा सकता है। इसके अलावा किसी भी क्षेत्र में जो है उनकी ड्यूटी लगाई जा सकती है। अब हम बात करें राजस्थान में अशोक गहलोत सरकार द्वारा जो है इसका नाम राजस्थान युवा संबल योजना कर दिया गया है। इससे पहले से बेरोजगार भत्ता योजना के नाम से जाना जाता था। इसके तहत हम बात करें तो यहाँ पे महिलाओं और ट्रांसजेंडर पहले इसमें पैंतीस सौ रुपये दिए जाते थे, लेकिन इसमें मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एक हज़ार रुपये की ओर वृद्धि करके इसकी राशि जो है वो पैंतालीस सौ रुपये बढ़ा दी गई है। वहीं बात करें महिलाओं को जो है इसमें पैंतालीस सौ रुपये दिए जाएंगे। वहीं पुरुषों की बात करें तो पुरुषों की राशि पहले तीन हज़ार थी, इसमें एक हज़ार बढ़ा के चार हज़ार रुपये किए जा चुके हैं। यानी कि इसमें महिलाओं के लिए पैंतालीस सौ रुपये तो पुरुषों के लिए जो है चार हज़ार रुपये इसमें पर मंथ के हिसाब से आएंगे और ये राशि जो है तीन साल तक यहाँ पे दी जाएगी। इस तरीके से कुल की हम बात करें तो पुरुषों को छत्तीस इंटू फोर यानी कि हम बात करें तो यहाँ पे पुरुषों को कुल एक साल में जो यानी कि तीन साल में जो है छत्तीस महीने में एक लाख चौवालीस हज़ार रुपये जो है आर्थिक सहायता राशि के रूप में दिए जाएंगे। अगर आपने बेरोजगार भत्ता का लाभ नहीं लिया है तो अपने नज़दीकी ई मित्र या सीएससी सेंटर पर जाकर इसके लिए रजिस्ट्रेशन करें। इसके लिए आपके पास आपकी डिग्री होनी चाहिए, चाहे आप बीए के हो, बीएससी, एमए, बीकॉम या फिर एमएससी या फिर बीएड या बीएसटीसी, जो भी डिग्री आपने की हुई है। अगर आप सरकारी नौकरी नहीं लगे हैं तो आप बेरोजगार भत्ता का लाभ ले सकते हैं। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। एक कैंडिडेट को एक बार में जो है लगभग हम बात करें तीन साल ही लाभ मिलेगा, उसके बाद उसको कभी भी बेरोजगार भत्ते का लाभ नहीं मिलेगा। इसके लिए आप ज़रूर से और साथ ही हम बात करें इसके लिए जो है सरकारी बैंक यानी कि एसबीआई का अकाउंट मान्य होगा और अगर आपने पहले से स्कॉलरशिप यानी कि छात्रवृत्ति ली हुई है तो आपको बेरोजगार भत्ते का लाभ नहीं मिलेगा। कुछ शर्तें इसमें रखी गई है। इसके अलावा आपको किसी भी प्रकार की जानकारी चाहिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आपने बेरोजगार भत्ते योजना का लाभ लिया है नहीं लिया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलेंगे जल्दी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।